नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे mutual fund के स्विचिंग की पूरी प्रोसेस के बारे में, क्योंकि देखिए बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं इससे रिलेटेड। मेरे पास जो मेन क्वेश्चन आए हैं उनके पूरे जो टॉपिक है इस वीडियो में कवर होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों जो काफ़ी पूछा जाता है कि सर mutual fund को स्विच करते समय किस तरह के चार्जेस लगते हैं, क्या किसी तरह के चार्जेस लगते भी हैं या फिर नहीं लगते हैं। तो ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। बाकी इस वीडियो का टॉपिक आप लोग जान लीजिए कि हम लोग यहाँ पे जानेंगे कि mutual fund की स्विचिंग क्या होती है, इसकी प्रोसेस क्या होती है, किस तरह से टैक्सेस वगैरह लगते हैं, किस तरह के चार्जेस आप लोगों के लगते हैं, ये सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाला है। और खास करके mutual fund switching का ऑप्शन ये है क्या, ठीक है, और इसके नियम क्या है, ये आप लोगों को समझना जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन और बहुत सारे कंफ्यूजन है इससे रिलेटेड। हो सकता है आप लोगों के भी हों, तो आप लोगों का जो भी क्वेश्चन आएगा नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। बाकी जो भी बचते हैं वो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रहते हैं, तो अगर मैं इंस्टाग्राम पे देख लेता हूं तो मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। बाकी आप लोग ज्वाइन बटन क्लिक करके व्हाट्सएप पे भी आप लोग मुझे ज्वाइन करके वहां पर अपने क्वेश्चन के आंसर ले सकते हो, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छी लगेगी तभी लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी। सबसे पहली चीज दोस्तों कि आखिर mutual fund में स्विचिंग ऑप्शन ये है क्या। देखिए mutual fund में स्विचिंग ऑप्शन एक काफी सिंपल सा आपको बताता हूं कि कोई भी mutual fund से अगर आप लोग पैसा निकालते हो तो आप लोगों के वो पैसे जो होते हैं वो आप लोगों के बैंक अकाउंट में आ जाते हैं। लेकिन जब भी आप लोग mutual fund को स्विच करते हो तो ये जो बैंक अकाउंट वाला मसला है ना वो हट जाता है। डायरेक्टली आप लोगों का दूसरे फंड में जिसमें आप लोग स्विच करना चाहते हो या फिर उसी इंटरचेंज करना चाहते हो डायरेक्ट से रेगुलर में या फिर डिविडेंड से ग्रोथ में जाना चाहते हो, तो वो चीजें हो जाती हैं बगैर आप लोगों के अकाउंट में पैसा आए। केवल एक यही डिफरेंस है, लेकिन इसमें बहुत सारे चार्जेस लगते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आप लोग mutual fund को स्विच कर रहे हो फ्री में हो जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोगों को एग्जिट लोड देना पड़ता है, आप लोगों को एक्सपेंसेस देने पड़ते हैं, जो भी mutual fund के फंड मैनेजमेंट का चार्जेस है वो देना पड़ता है। तो इसको भी हम लोग थोड़ा देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें लगती हैं। सबसे पहली दोस्त दोस्तों कि जब भी आप लोग mutual fund को स्विच करेंगे तो एक जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है और कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन भरा पड़ा रहता है कि देखिए मैं आप लोगों को चीजें समझाना चाहता हूं। ऑप्शन कौन कौन से होते हैं, रेगुलर और डायरेक्ट ऑप्शन होते हैं। जब भी आप लोग mutual fund को चूज करते हैं तो एक ऑप्शन आप लोगों को रेगुलर मिलेगा, एक ऑप्शन आप लोगों को डायरेक्ट मिलेगा। अगर आप लोग रेगुलर को चूज करेंगे तो इसकी जो एन ए वी होती है एज कंपेयर टू डायरेक्ट ये महंगी होती है, ठीक है। डायरेक्ट की एन ए वी इसके मुकाबले रेगुलर के मुकाबले महंगी होती हैं। वहीं पे इनमें भी डायरेक्ट और रेगुलर में भी दो ऑप्शन मिलते हैं। एक मिलता है आप लोगों का डिविडेंड का ऑप्शन, एक मिलता है आप लोगों का ग्रोथ का ऑप्शन। तो जो ग्रोथ का ऑप्शन होता है वो डिविडेंड के मुकाबले महंगा होता है।
तो ध्यान रखिएगा कि जब भी आप लोग रेगुलर से डायरेक्ट में जाएंगे तो आप लोगों को जो यूनिट्स अलॉट होंगी वो कम यूनिट्स अलॉट होंगी। मान लीजिए कि आप लोगों ने एक हज़ार रुपये विड्रॉ करे और एक हज़ार में आप लोगों का वहां पे सौ यूनिट अलॉट मिला हुआ था, ठीक है। वहीं पे आप लोग जब एक हज़ार रुपये लेकर के जाएंगे दूसरे mutual fund में, मान लीजिए कि आपने रेगुलर से डायरेक्ट में चूज किया, स्विच किया सेम फंड में, तो आप लोगों को हो सकता है कि एक हज़ार रुपये में सौ यूनिट्स ना मिले, अस्सी यूनिट्स मिले, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और वहीं पे इसी के साथ ग्रोथ और डिविडेंड में भी इसी तरह से होता है। तो इस चीज़ को क्लियर रखिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन मेरे से आते हैं कि सर मैंने रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच किया, उसमें इतनी यूनिट थी, इसमें इतनी यूनिट हो गई, तो क्या होगा, ये वो फलाना ढिमकाना। ध्यान रखिएगा। और कई लोग ये पूछते रहते हैं कि सर ये जो रेगुलर है और ये जो डायरेक्ट है, इनमें से हमारे लिए बेस्ट कौन सा है, क्योंकि रेगुलर तो हमें थोड़ा सस्ता मिलता है एन ए वी के मामले में और डायरेक्ट भी हमें आ, महंगा मिलता है, तो इनके एक्सपेंस रेशियो से ये सारा कुछ कम हो जाता है, एक मैनेज हो जाता है, बराबर तराजू में आ जाते हैं। तो मैं एक आप लोगों से ही क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, मैं इसका आंसर नहीं दूंगा, ठीक है। आप लोगों को सौ रुपए पे दस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है और मान लीजिए किसी mutual fund में आपने इन्वेस्ट करा है, सौ रुपए में आप लोगों को सौ यूनिट मिल रही है, यानी कि एक रुपए की एक यूनिट उस mutual fund की है। दूसरी जगह आप लोगों को दूसरे फंड में, यानी कि डायरेक्ट में हम बात करते हैं, सौ रुपए की आप लोगों को बीस यूनिट मिली, ठीक है, यानी कि एक यूनिट पांच रुपए का, और उस पर भी दस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। तो अब आप लोग बताइए कि डिफरेंस कहां पे देखने को मिला, ठीक है। तो डिफरेंस आप लोगों को देखने को कहां मिला, आप लोगों के एक्सपेंस रेशियो में मिला। रिटर्न में किसी तरह का डिफरेंट आप लोगों को देखने को नहीं मिला। अगर आप लोग यूनिट और उससे कंपैरिजन करते हैं तो वो बात अलग है, लेकिन अगर आप लोगों का एक्चुअल जो रिटर्न है दोनों में सेम है, एक्सपेंस रेशियो की वजह से आप लोगों का डायरेक्ट का जो रिटर्न है वो थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा। यानी कि अगर एक्सपेंस रेशियो रेगुलर का दो परसेंट होगा और डायरेक्ट का आधा परसेंट या फिर एक परसेंट होगा, तो आप लोगों का जो दस परसेंट का रिटर्न होगा वो ग्यारह परसेंट होगा, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चीज दोस्तों कि आखिर आप लोगों के चार्जेस क्या लगते हैं। तो जैसा मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही बताया कि आप लोगों को एग्जिट लोड देना पड़ेगा। एग्जिट लोड अलग अलग फंड्स के अलग अलग होते हैं। कोई एक हफ्ते का एग्जिट लोड लेकर के बैठा होता है, कोई तीन सौ पैंसठ दिनों का एग्जिट लोड लेकर के बैठा होता है, किसी में एग्जिट लोड होता ही नहीं है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो भी यूनिट्स आप लोग बाई किए हैं, मान लीजिए कई लोग सिप भी करते हैं, तो सिप को मान लीजिए कि आप लोगों की रेगुलर मंथली चल रही है, तो अगर सात दिन का है तो किसी तरह की दिक्कत नहीं है, आप लोगों को किसी तरह के एग्जिट लोड नहीं लगेंगे। लेकिन तीन सौ पैंसठ दिन की अगर हम लोग बात करते हैं और आप लोग जो भी सिप के माध्यम से हर महीने में इन्वेस्ट कर रहे होंगे, तो शुरुआत से लेकर के तीन सौ पैंसठ दिनों तक की ठीक है, प्रेजेंट डे से लेकर के पिछले तीन सौ पैंसठ दिनों में जितनी भी यूनिट्स आप लोगों की बाई हुई होंगी, ठीक है, उसकी प्राइस पे आप लोगों के जो भी होंगे वो एग्जिट लोड के हिसाब से लगेगा, ठीक है। बाकी उससे पुरानी यूनिट्स पे आप लोगों का एग्जिट लोड नहीं लगेगा। तो एग्जिट लोड भी आप लोगों को देना पड़ता है, एक्सपेंस रेशियोज जो होते हैं वो भी आप लोगों के कटते हैं। फिर उसके बाद जब आप लोग रेगुलर से डायरेक्ट में जाएंगे या फिर डिविडेंड से ग्रोथ में जाएंगे या फिर ग्रोथ से डिविडेंड में या फिर डायरेक्ट से रेगुलर में जाएंगे तो आप लोगों का एक्सपेंस रेशियो भी चेंज हो जाएंगे। तो ये तो लगे दोस्तों आप लोगों के चार्जेस। दूसरा दोस्तों आप लोगों के जो होते हैं वो होते हैं टैक्सेस, जो आप लोगों को short term and long term capital gain के रूप में देने पड़ते हैं। जी हाँ, short term and long term capital gain equity और डेप्ट में अलग अलग होता है। इक्विटी में अगर आप लोग बात करते हैं तो इक्विटी में दस परसेंट फिफ्टीन परसेंट का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है। अगर आप लोगों ने एक लाख रुपए से कम ऑन करा हुआ है एक साल के अंदर तो आप लोगों को किसी भी तरह का कैपिटल गेन नहीं देना पड़ेगा। वहीं पे अगर आप लोगों ने एक लाख से ज्यादा का ऑन करा है तो आप लोगों को फिफ्टीन परसेंट के टैक्सेस देने पड़ेंगे कैपिटल गेन के रूप में। दूसरा दोस्तों कि आप लोगों का अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है तो एक साल से ज्यादा पे होता है, जो कि आप लोगों का दस परसेंट और इसमें सेस वगैरह निकल करके थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, ठीक है। और डेप्ट की बात करते हैं तो तीन साल का पीरियड जो होता है इसमें शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का होता है, जो कि आप लोगों का जो भी गेन हुआ है वो आप लोगों के सालाना इनकम में जुड़ती है। वहीं पे तीन साल के ऊपर जो भी गेन हुआ है वो आप लोगों का चला जाता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में, जो कि ट्वेंटी परसेंट के रूप में आप लोगों से लिया जाता है। तो ये तो दोस्तों आप लोगों को टैक्सेस देने पड़ते हैं जब भी आप लोग स्विच करते हैं। बाकी दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं आप लोगों को कब स्विच करना चाहिए, तो देखिए जब भी आप लोगों को लगे कि हाँ मेरा जो रिटर्न है वो गड़बड़ा रहा है या फिर मेरी पोर्टफोलियो की डिमांड है कि हाँ मुझे दूसरे फंड को शामिल करना चाहिए, सेम ए एम सी का ध्यान रखिएगा कि जो रूल है वो ये है कि आप लोग कभी भी mutual fund को स्विच करें तो केवल और केवल सेम ए एम सी में ही कर सकते हैं, सेम एसेट मैनेजमेंट कंपनी में ही कर सकते हैं। जैसे कि निप्पॉन इंडिया का आप लोगों ने किसी फंड में इन्वेस्ट करा हुआ है तो आप लोग किसी एच डी एफ सी या फिर एक्सिस या फिर कोई भी फलाना ढिमकाना ए एम सी में इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे, स्विच नहीं कर पाएंगे, ठीक है। केवल आप लोग सेम ए एम सी में ही स्विच कर पाएंगे, दूसरे फंड में स्विच कर पाएंगे या फिर इंटर फंड में, जैसे कि आप लोगों ने कोई भी निप्पॉन इंडिया का इंडेक्स फंड लिया है, ग्रोथ लिया हुआ है, अगर आप लोग डिविडेंड में जाना चाहते हैं तो वहां पे स्विच हो जाएगा। अगर आप लोग रेगुलर से डायरेक्ट में जाना चाहते हैं तो वहां पे स्विच हो जाएगा सेम फंड में। वहीं पे अगर आप लोग दूसरे फंड में जाना चाहते हैं, स्विच करना चाहते हैं तो आप लोग उसमें भी स्विच कर सकते हैं, लेकिन दूसरे ए एम सी में आप लोगों का स्विच नहीं हो पाएगा। अगर हम लोग जो अधूरी बात करते हैं जो हम लोगों ने छोड़ दिया इस रूल को बताने के चक्कर में कि आप लोगों को कब स्विच करना चाहिए, देखिए अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ भैया हमारा फंड जो है वो सही परफॉर्म नहीं कर रहा है, इसके दूसरे इस एम सी के दूसरे फंड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, या फिर इस फंड की डिमांड मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, मैं एक्सेसिव फंड लेकर के रखा हूँ। कई बार लोग दोस्तों लार्ज कैप भी लेकर के रखे होते हैं, इंडेक्स भी लेकर के रखे होते हैं और अलग अलग फंड की कैटेगरीज यानी कि एक्सिस के भी स्मॉल कैप ले रखे हैं, एच डी एफ सी के भी स्मॉल कैप ले रखे हैं, या फिर कह लीजिए कि इनका जो पोर्टफोलियो होता है एक दूसरे के साथ ओवरलैप करते रहते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के पैसे की बर्बादी होती है, आप लोगों का पोर्टफोलियो सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है। तो इस गड़बड़ी में भी आप लोग स्विच करना चाहते हैं। आप लोग हो सकता है कि रेगुलर ले रखे हों और आप लोग एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा दे दे रहे हों और आप लोग डायरेक्ट में चूज कर करना चाहते हो। आप लोग डिविडेंड ले रखे हो और आप लोगों को लगता है भैया कि हम मैक्सिमम टैक्स ब्रैकेट में नहीं आना चाहते हैं, थर्टी परसेंट का हम टैक्स नहीं भरना चाहते हैं, तो आप लोग उसे ग्रोथ में जाते हो, ठीक है, ग्रोथ में लेकर के जाते हो, जिससे कि आप लोगों के long term short term capital gain जो भी होंगे उसमें आप लोगों को देना पड़ेगा, आप लोगों को डिविडेंड नहीं मिलेगा, क्योंकि डिविडेंड जो होता है वो आप लोगों की सालाना इनकम में काउंट होकर के आप लोगों को टैक्सेस वहां पे देने पड़ते हैं। तो अगर आप लोग मैक्सिमम टैक्स ब्रैकेट में हो तो सोचो कि आप लोगों को थर्टी परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा जो भी आप लोग डिविडेंड गेन कर रहे हो। तो ये तो रहा दोस्तों पूरा स्विच करते समय आप लोगों को क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, आखिर mutual fund का स्विच होता कैसे है, mutual fund में किस तरह के चार्जेस लगते हैं अगर आप लोग स्विच करते हैं, mutual fund के रूल क्या है mutual fund के स्विच करने के। तो कोई भी क्वेश्चन हो आप लोगों का तो नीचे कमेंट कीजिएगा, अगर मैं देख लेता हूं, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस के क्वेश्चंस आते रहते हो तो आप लोगों के क्वेश्चन धीरे धीरे नीचे चले जाते हैं। तो जब भी मैं क्वेश्चन आंसरिंग करता हूं, अगर आप लोगों के मुझे क्वेश्चन दिख जाते हैं तो मैं जरूर रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करता हूं। अगर नहीं मिलता है तो आप लोग ज्वाइन बटन को भी क्लिक करके मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर ले सकते हो वहां से और पर्सनली मुझसे चैट करके जुड़ सकते हो। बाकी आप लोग इंस्टाग्राम पर भी आकर के देख लो, वहां पर अगर आप लोगों के मैसेज देख लेता हूँ तो वहां भी आप लोगों के क्वेश्चन के रिप्लाई कर दूंगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।